राधे राधे दोस्तों, वास्तु टिप्स फॉर होम चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो हम उन माता बहनों के लिए लेकर के आए हैं जो अपने पति से बहुत परेशान हैं। पति बात बात पर उनसे कलेश खाते हैं, कहना नहीं मानते, पराई स्त्री के चक्कर में पड़े हुए हैं। तो उनके लिए वशीकरण का एक ऐसा चूक उपाय लेकर आए हैं, इसे किसी भी दिन से प्रारंभ कर सकते हैं। इस उपाय में ज़्यादा वस्तुओं की आवश्यकता नहीं है, केवल पान के पत्ते के द्वारा पति का वशीकरण किया जा सकता है। अगर आपको पान का पत्ता उपलब्ध नहीं होता है तो आप पीपल के पत्ते का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें जो है विधि एक ही है। पान के पत्ते को आप लेकर के डंडी समेत लेना चाहिए और पत्नी को चाहिए कि उसके ऊपर एक चुटकी सिंदूर रखे और साथ में जो है उसके ऊपर थोड़ा सा केसर रख ले। सिंदूर और केसर को रख कर के जो है उसके बाद में माता रानी के सामने बैठ कर के पति का नाम लेते हुए ओम एम ह्रीम क्लीम, ओम एम ह्रीम क्लीम, ओम एम ह्रीम क्लीम, इस मंत्र का जो है 21 बार जाप करें। 21 बार या एक माला जाप करके फिर उसको माता रानी के चरणों में ही रख दे। इस तरह से सात दिन तक उस पत्ते के ऊपर प्रयोग करना है। जैसे आप खुला पत्ता नहीं रख सकते हैं तो पत्ते को जो आप किसी मोली में लपेट करके, जैसे पत्ते की सिंदूर रखा हुआ उसमें केसर को पुड़िया बनाए और उसे मोली से लपेट के रख दें। सात दिन के बाद में उस पत्ते को लेकर के पीपल के पेड़ के नीचे रख के चले आए और उसमें जो सिंदूर और केसर है उसे किसी डिब्बी में भर के रख लें और उसका रोजाना तिलक लगाना है। थोड़ा सा घोल करके जरा सा माथी पत्ती का बिंदी लगा करके पति के सामने जाएं तो पति का आकर्षण होता है। उसका नित्य प्रति यही प्रयोग करना है। अगर आपके पति आपके पास नहीं है तो आप पति की फोटो के सामने भी अपने मस्तक पर वो टीका लगा सकते हैं। दोस्तों, केवल इस उपाय को करने से जो माता बहनें दुखी हैं उनको पति का प्रेम अवश्य प्राप्त होगा। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री राधे।